हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। दोस्तों, हम लोग कोई भी कंपटीशन देख ले या फिर कोई भी जो coding round देखो या कोई कंपनी की Placement ड्राइव हो, तो उसमें बिट मैनिपुलेशन में क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, उसका जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करने के लिए मैं यहाँ पे ये जो कोडशेफ का लेजी रवि नाम से एक प्रॉब्लम है वो हम लोग यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि इस वीडियो में आपको शायद कुछ नया सीखने को मिले, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। अगर आपने channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो के स्पॉन्सर्स के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप लोग स्टूडेंट या फिर वर्किंग प्रोफेशनल हो और अगर आपको अपना career as a software development में करना है तो दोस्तों आपको ये चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए कि किस तरह से जो है जो हमें बिग tech जाइंट को ज्वाइन करना होता है, किस तरह से उनके टेक्निकल या फिर इंटरव्यूज राउंड होते हैं, साथ ही साथ आपको उनके साथ किस तरह से हायरिंग प्रोसेस होती है वो हमें अंडरस्टैंड करना होता है, आपको अपनी कोडशेफ प्रोफाइल किस तरह से इम्प्रूव करनी होती है यह आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों, उसके लिए अनअकैडमी ने लॉन्च किया है career as a software developer program. तो दोस्तों, जिसमें आपको यहाँ पे बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। जिस कंपनी में आप लोग जाना चाहते हैं उस कंपनी में ऑलरेडी जो भी वर्किंग प्रोफेशनल है वो आपको यहाँ पे गाइड कर रहे होंगे, तो आपको इन डिटेल जानकारी मिलेगी किस तरह से हायरिंग प्रोसेस होती है, किस तरह से coding question पूछे जाते हैं। यहाँ पे अगर बात करूँ मैं तो यहाँ पे आप लोग लाइव क्लासेस भी देख सकते हैं। यहाँ पे देखो बहुत सारे इसमें आपको लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगे जहाँ पे वो आपको गाइड कर रहे होंगे जो कि ऑलरेडी कोडशेफ पे हाईली रेटेड है। अब दोस्तों, यहाँ पे मैं बात करता हूँ वीकली कैलेंडर की। तो यहाँ पे देखो जो भी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिसका आपको बेनिफिट मिलने वाला है ये सब्सक्रिप्शन में। तो यहाँ पे देखो blockchain, crypto, cloud computing, job updates, इनके बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों, सर्विस बेस्ड कंपनीज के इंटरव्यूज राउंड किस तरह से होते हैं, उनमें किस तरह से हमें interview या फिर हम लोग बोल सकते हैं टेक्निकल राउंड को क्रैक करना है, वो आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको सिंपली गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखो आपको 999 में पूरा कोर्स मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों, मेरे पास एक कूपन कोड है जिसे अगर आपने यूज किया तो आपको जो है ये 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। आपको क्या करना है, TECHAMOL यहाँ पे एंटर कर देना है ऑल कैपिटल, और यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्राइस यहाँ पे रिड्यूस हो चुकी है। अभी चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि किस तरह से हमें इसे इम्प्लीमेंट करना है। तो दोस्तों, यहाँ पे देखो लेजी रवि प्रॉब्लम का नाम है। यहाँ पे देखो Ravi summer vacation has started and he is feeling sleepy all day. ठीक है, रवि नाम का एक लड़का है जिसका समर वेकेशन स्टार्ट हुआ है और उसको नींद बहुत आ रही है।
As he is fond of solving problems, ठीक है, उसे क्वेश्चन सॉल्व करने की बहुत आदत है, ठीक है, उसे अच्छा लगता है क्वेश्चन सॉल्व करना, तो उसने डिसाइड किया कि इस वेकेशन को हम लोग यूटिलाइज करते हैं। तो उसने क्या किया, तो उसने प्लान बनाया प्रॉब्लम सॉल्व करने का। लेकिन देखो उसका प्लान किस तरह से है। On the first day he solve one question, पहले दिन पे वो वन क्वेश्चन सॉल्व करता है, सेकेंड डे पे दो करता है, थर्ड डे पे फोर करता है, ऐसे ही करता जाता है। अब देखो फर्स्ट डे पे वन है, फिर टू है, फिर फोर है, तो आपको कुछ सीक्वेंस वन में आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लेकिन कुछ दिन ऐसे भी होते हैं, देखो, but on some days due to this his laziness वो एक भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाता, ठीक है। अब हमें करना क्या है, वो हमारा टास्क यहाँ पे गिवन है। Now you are given integer n denoting the total number of questions he solve, ठीक है, उसने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए वो दिया है। हमें क्या करना है कि कितने दिन पे वो एक्टिव था वो हमें बताना है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ट्रिकी लग रहा है, हम कैसे निकालेंगे कि भाई कौन से दिन पे वो एक्टिव था। और यहाँ पे देखो इनपुट किस तरह से है कि हमें सबसे पहले टेस्ट केसेस का टी लेना है और उसके बाद में एन लेना है कि उसने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए वो। अब सेकेंड देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, सेकेंड आउटपुट हमें लिखना है कि print the number of ways, ठीक है, number of days Ravi was active, ठीक है, रवि कितने दिन एक्टिव था वो हमें यहाँ पे प्रिंट करना है। अब देखो दोस्तों कंस्ट्रेंट की मैं बात करूँ तो देखो एन की वैल्यू बहुत बड़ी दी है, टेन टू पावर एटीन। दोस्तों अगर नॉर्मल मेथड से हम लोग करने बैठ गए तो हमें टी एल ई आ सकता है, तो हमें इसे एफिशिएंटली सॉल्व करना पड़ेगा। अब देखो सैंपल इनपुट हमें गिवन है, यहाँ पे हमारी दो टेस्ट केसेस है, टेन गिवन है, टेन के लिए देखो यहाँ पे दो दिन वो एक्टिव था, कौन कौन से रहे तो देखो on day two he solve two questions और डे फोर पे उसने आठ क्वेश्चन सॉल्व किए, ऐसे मिलके टोटल हो गए उसके कितने, दो दिन हो गए। वैसे ही ट्वेंटी के लिए भी दो आया है। अब दोस्तों मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा ये समझने में दिक्कत हो रही होगी, तो यहाँ पे मैं अच्छे से जो है आपको समझा देता हूँ। तो देखो हमें क्या बोला है कि पहले दिन पे यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट सेकेंड ये डेज है हमारे, ठीक है, ये डेज है, first second third fourth fifth sixth, इस तरह से। अब देखो फर्स्ट डे पे कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। जैसे हमें बोला था कि फर्स्ट डे पे वो कितना करता है, वन करता है, सेकेंड डे पे दो क्वेश्चन सॉल्व करता है, थर्ड डे पे फोर, फोर्थ डे पे एट क्वेश्चन, फिर सिक्सटीन होगा, फिर थर्टी टू होगा। अब देखो दोस्तों अगर आप लोग बात करो ये किस तरह से वर्क हो रहा है, तो यहाँ पे मैं इसका लॉजिक सिंपल से आपको बताऊँ तो देखो ये क्या होता है, ये हमारा होता है टू टू पावर जीरो, ये होता है टू टू पावर वन, ये टू टू पावर टू होता है, ये two to power three, two to power four, two to power five होता है। तो दोस्तों इस तरह से जो है वो हम लोग यहाँ पे लॉजिक लगा सकते हैं। अब देखो मैं बात करूँ हमारे इनपुट की, तो हमें इनपुट क्या था टेन, और उसके लिए हमारा आउटपुट आया था दो। अब देखो किस तरह से आया था, तो टेन किन किन चीजों से बनता है, देखो ये दो से और ये आठ से मिलके बनता है। तो दोस्तों इसलिए हमारा आउटपुट उस केस में टू डेज आया था कि वो दूसरे और चौथे दिन पे एक्टिव था। यहाँ पे देखो उन्होंने एक्सप्लेन भी किया है कि वो डे टू और डे फोर पे एक्टिव था। अब देखो सिमिलरली अगर मैं ट्वेंटी की बात करूँ, ठीक है, यहाँ पे इनपुट अगर हमारा ट्वेंटी है, ठीक है, इनपुट हमारा अगर ट्वेंटी है तो यहाँ पे देखो ट्वेंटी के लिए क्या क्या बनेगा, यहाँ पे मैं इस रंग से हाईलाइट कर देता हूँ रेड से, तो फोर और सिक्सटीन बनेगा। तो देखो ये भी तो दो ही डेज है, तो इसलिए इसका भी आउटपुट हमारा टू आया था, जो कि टू डेज है। तो यहाँ पे देख लो सिंपली टू डेज ही उसका भी आउटपुट आया है। अब दोस्तों मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया समझ में आ गया होगा। अगर किसी ने बोला कि भाई उसने प्रॉब्लम सॉल्व की है सेवनटीन, तो आप लोग क्या बोलोगे? सेवनटीन के लिए भी वो दो दिन ही एक्टिव था, सिक्सटीन वाला एक और एक होगा फर्स्ट डे, यानी उसके लिए भी दो आउटपुट आएगा। सिंपल है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों इसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहली बात कि इसे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। अब देखो दोस्तों अच्छे से मैं अगर इसको समझाऊं तो देखो टेन की अगर मैंने वैल्यू लिखी, कौन सी टेन, ये हमारा डेसिमल में है, इसको अगर मैंने बाइनरी में कन्वर्ट किया तो बाइनरी में कन्वर्ट करूंगा तो उसका बाइनरी क्या आता है, ये होता है टेन का बाइनरी, ठीक है। अब दोस्तों इसमें मैं सेट बिट कितनी है वो अगर बताना से, मैं अगर आपसे पूछूं कि भाई इसमें सेट बिट्स कितनी है तो आप लोग क्या बोलोगे? सबसे पहले बोलोगे कि भाई सेट बिट क्या होता है। तो दोस्तों सेट बिट मतलब क्या होता है कि उस नंबर के बाइनरी रिप्रेजेंटेशन में कितने वन है, कितने वन प्रेजेंट है। तो दोस्तों इस केस में देखो दो वंस प्रेजेंट है, ठीक है, तो इसलिए टेन का आउटपुट हमें टू मिला था। अब देखो लॉजिक हमारा बैठ रहा है। अब मैं ट्वेंटी की अगर बाइनरी लिखूं तो ट्वेंटी की बाइनरी क्या होती है, ट्वेंटी की बाइनरी क्या होती है, सिक्सटीन होता है, फिर फोर होता है और फिर बस इतना ही होता है, ठीक है। तो ये हो गई सिक्सटीन की बाइनरी। अगर मैं इसकी बात करूँ तो देखो यहाँ पे भी दो सेट बिट है, तो यहाँ पे भी हमारा आउटपुट दो आया है। अब देखो अगर मैं बात करूँ फिफ्टीन की तो फिफ्टीन कैसे बनेगा, देखो फिफ्टीन कैसे बनेगा, एट एट बनेगा, फिर फोर आएगा हमारा, फिर टू आएगा और फिर वन आएगा। मतलब देखो टोटल वो चार दिन एक्टिव था, बराबर है ना, चार दिन एक्टिव था। तो इसलिए देखो फिफ्टीन की मैं अगर बाइनरी लिखूं तो वो होती है वन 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 वन, तो देखो इसका भी आउटपुट हमें फोर ही मिल रहा है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, हमें एफिशिएंटली काउंट करना है कि नंबर में कितने बिट्स सेट है। अब वो हम लोग किस तरह से करेंगे मैं यहाँ पे इंप्लीमेंट करके आपको बता देता हूँ, ठीक है। सिंपली इतना ही लॉजिक था, आपको बस ये क्रैक करना था कि आपको नंबर ऑफ सेट बिट कितनी है वो काउंट करनी है। अगर आपने वो कर लिया तो यहाँ पे हमारे पास एफिशिएंट मेथड से कैलकुलेट करने का तरीका भी है। तो सबसे पहले देखो मैं यहाँ पे सी प्लस प्लस का मेरा टेम्पलेट जो है वो लगा देता हूँ।
सबसे पहले देखो हमें यहाँ पे T number of test cases लेने हैं, तो मैंने वहाँ पे ये ले लिए हैं। यहाँ पे देखो अब हमें क्या करना है, अब हमें एक इनपुट इंटीजर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर रेंज देखो टेन टू पावर एटीन तक दी है एन की, तो इसलिए मैंने देखो इंटीजर को लॉन्ग लॉन्ग पहले से ही बना दिया है। फिर यहाँ पे मैं क्या करूँगा, उसे यहाँ पे इनपुट ले लूँगा, ठीक है। यहाँ पे हमने इसे इनपुट ले लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, देखो सी प्लस प्लस में अगर आपको किसी भी नंबर के सेट बिट काउंट करने हैं तो दोस्तों उसके लिए इनबिल्ट फंक्शन होता है अंडरस्कोर अंडरस्कोर। अगर आपने लिखा बिल्ट इन, और सिंस हम लोग यहाँ पे लॉन्ग लॉन्ग यूज कर रहे हैं तो मैं यहाँ पे एल एल लगाऊंगा और यहाँ पे मैं हमारे एन को पास कर दूंगा। तो दोस्तों इससे जो है मेरा आउटपुट बन जाएगा। बस इतना सा ही कोड था, ठीक है। ये तीन लाइन लिखी और हमारा कोड बन जाएगा, क्योंकि ये जो built in pop count method है वो क्या करता है कि हमारे नंबर में कितने सेट बिट है वो हमें काउंट करके दे देता है। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे जो सैम्पल टेस्ट केसेस है उन्हें रन करके आपको दिखाऊँ तो देखो हमारा बिल्कुल सही आउटपुट आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, उन सैम्पल्स को यहाँ पे रन करके देखते हैं। तो देखो टेन और ट्वेंटी के लिए हमारा टू टू आउटपुट आ रहा है। यहाँ पे देखते हैं, देखो टू टू आ रहा है। और एक टेस्ट केस में यहाँ पे ऐड करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, फिफ्टीन और हमने कौन कौन से लिए थे, फिफ्टीन और सिक्सटीन का देखते हैं। तो दोस्तों सिक्सटीन के केस में तो हमारा सेट बिट वन ही आता है और फिफ्टीन के केस में चार आते हैं। देख तो देखो बिल्कुल सही हमारा लॉजिक चल रहा है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया समझ में आ गया होगा। दोस्तों सिंपली मैं क्या करता हूँ, इसे कर देता हूँ यहाँ से कॉपी और क्या करते हैं हम लोग सिंपली इसे यहाँ पे सबमिट करके देखते हैं कि हमारा सोल्यूशन जो है वो एक्सेप्ट हो भी रहा है या नहीं हो रहा। तो यहाँ पे सिंपली मैं क्या करता हूँ, इसे कर देता हूँ पेस्ट और यहाँ पे हम लोग इसे सबमिट करके देखते हैं। तो देखो हमारा सोल्यूशन बिल्कुल सही से एक्सेप्ट हो रहा है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिल गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।